Students, welcome to my channel Chemistry by Abhishek Mahajan. आज हम जो चैप्टर कर रहे थे एटॉमिक स्ट्रक्चर, उसी को कंटिन्यू करते हुए अगला टॉपिक स्टडी करेंगे हमारा हमारा quantum mechanical model of atom. Quantum mechanical model क्या था एटम का? क्वांटम मैकेनिक्स क्या थी? एक थ्योरेटिकल साइंस थी जो किसके साथ डील करती थी? With the study of motion of microscopic objects. काफ़ी छोटे छोटे ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो जिनका दोनों तरह का नेचर होता है, जिन पार्टिकल का वो वेव नेचर को भी शो करते हैं और पार्टिकल नेचर को भी शो करते हैं। तो ये जिसको जो स्टडी किया गया था, फंडामेंटल इक्वेशन जो थी क्वांटम मैकेनिक्स की, उसके ऊपर स्टडी किया गया था, जिसको डेवलप किया था श्रोडिंजर ने। श्रोडिंजर ने एक इक्वेशन दी थी del square x del square psi upon del x square plus del square psi upon del y square plus del square psi upon del z square plus eight pi square m upon h square into E minus B into psi equal to zero. तो यहाँ ये जो एक्स वाई जेड थे ये सारे पोजीशन को बताते थे, ठीक है, और जो स्क्वायर लगा ये सेकंड डेरिवेटिव को बताता था, और ई यहाँ एनर्जी को बताता था और बी पोटेंशियल एनर्जी थी, ठीक है। और इस इक्वेशन ने एक डिस्क्राइब किया एक फंक्शन को जिसको बोला गया इलेक्ट्रॉन वेव फंक्शन, जिसको साई से डिनोट किया जाता था। ये जो वेव फंक्शन था ये जितनी भी इलेक्ट्रॉन की इंफॉर्मेशन थी उसको अपने अंदर स्टोर करके रखता था, यानी कि इलेक्ट्रॉन की एनर्जी, पोजीशन, ऑर्बिटल, वो सभी की सभी इसी के अंदर कंटेन थी। यानी कि as such it does not have any physical, इसकी अपनी कोई फिजिकल सिग्निफिकेंस नहीं थी, पर जो इन्फॉर्मेशन इसमें स्टोर्ड थी किसी इलेक्ट्रॉन के बारे में उसको स्टडी किया गया Quantum नंबर्स की फॉर्म में। सबसे पहले इसमें हम पढ़ लेते हैं प्रोबेबिलिटी डेंसिटी, साई स्क्वायर से डिनोट करते थे। प्रोबेबिलिटी मतलब किसी चीज़ को कहाँ पाया जाएगा उसकी संभावना, यानी कि साई स्क्वायर क्या थी, जो प्रोबेबिलिटी थी of finding the electron at a point within an atom, कि एक एटम में इलेक्ट्रॉन कहाँ पाया जाएगा उसकी प्रोबेबिलिटी। उसके बाद आया concept of orbital. Concept of orbital क्या था, एक थ्री डायमेंशन स्पेस था। थ्री डायमेंशन स्पेस कहाँ, न्यूक्लियस के आसपास, जिसमें जो प्रोबेबिलिटी थी इलेक्ट्रॉन को फाइंड करने की वो हमेशा मैक्सिमम रहती थी, यानी कि वहीं आसपास इलेक्ट्रॉन मिलेगा, ये था उसकी संभावना थी, यानी कि 90% ये इलेक्ट्रॉन वहाँ मिलता था। Quantum नंबर्स, वही जो ऊपर हमने उसको क्लासीफाई करना है अब Quantum Number के टर्म में। They may be defined as a set of four numbers. चार नंबर का एक सेट था जिसकी हेल्प से हम किसी भी इलेक्ट्रॉन की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है किसी एटम में उसके बारे में पता लगा सकते थे, चाहे वो किसकी लोकेशन की बात करें, चाहे उसकी एनर्जी की बात करें, चाहे उसके टाइप ऑफ ऑर्बिटल की बात करें, चाहे उसकी शेप की बात करें या उसकी ओरिएंटेशन की बात करें कि ऑर्बिटल में वो कैसे होगा। तो जो three quantum number called as principal, azimuthal और मैग्नेटिक Quantum Number, वो ड्राइव किए गए थे श्रोडिंजर वेव इक्वेशन से। और जो फोर्थ Quantum Number था उसे बोला गया था स्पिन Quantum Number.
सबसे पहले तो मेन हमारा आता है प्रिंसिपल Quantum Number, जिसे हम एन से डिनोट करते हैं। एन यहाँ शेल को बताता है, जैसे के एल एम एन शेल होते हैं उसी तरह से डिस्ट्रीब्यूशन होती है यहाँ भी। It tells about the shell to which an electron belong, उस शेल को बताएगा कि जिससे इलेक्ट्रॉन बिलोंग करता है, यानी कि एन की वैल्यू वन से one two three four five and so on कुछ भी हो सकती है, डिपेंड करेगा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन के ऊपर। The num-, this number helps to explain the main lines of spectrum. जो स्पेक्ट्रम था मेनली इसी के ऊपर बेस्ड था, on the basis of electron, electronic jumps between, जिसकी वजह से हमें पता चलता था कि इलेक्ट्रॉन कैसे जंप करेगा डिफरेंट शेल्स में। उसने बोला it gives the average distance of the electron from the nucleus. Nucleus से इलेक्ट्रॉन का एवरेज डिस्टेंस क्या है वो भी इसी से पता लगाया जाता था, यानी कि larger the value of N, जितने ज़्यादा एन की वैल्यू होगी उतना ही ज़्यादा दूर वो न्यूक्लियस से होगा, यानी कि उतने ज़्यादा उसमें शेल होंगे। It completely determines the energy in hydrogen atom. Hydrogen atom की एनर्जी या हाइड्रोजन लाइक स्पीसीज जो थी उनकी एनर्जी के बारे में बताता था, यानी कि एनर्जी ऑफ हाइड्रोजन एटम और hydrogen like species depends only on the values of N. N की वैल्यू के ऊपर डिपेंड होती थी। ये जो ऑर्डर होता था एनर्जी का वन, आपको पता है एन की वैल्यू के ऊपर डिपेंड करेगा, तो एन की वैल्यू वन सबसे छोटी, फिर उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी, यानी कि सो ऑन चलता जाता था process. For multi electron species energy depends on both, जो मल्टी इलेक्ट्रॉन स्पीसीज उनके लिए दोनों के ऊपर डिपेंड करी, प्रिंसिपल भी और एजीमुथल Quantum Number के ऊपर भी। जो मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स थे किसी शेल में वो टू एन स्क्वायर के बराबर होते थे, यानी कि अगर बात करें एन वन की तो यानी कि दो इलेक्ट्रॉन होंगे उसमें, ठीक है। अगर हम बात करें एन टू की तो आठ हो जाएँगे, ठीक है। तो एजीमुथल Quantum Number जो था उसको हम एल से डिनोट करते थे, उसको हम ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम भी बोलते हैं और सब्सिडियरी Quantum Number भी बोला जाता था। और within the same shell, अगर विद इन सेम शेल की बात करें तो there are number of sub shell, उसमें काफ़ी सारे सब शेल भी थे। तो जो electron, number of electron jump करते थे increase, increases and this explains the presence of fine lines in the spectrum. This quantum number tells about, क्या क्या बताता था, एक तो सब शेल्स कितने प्रेजेंट होंगे शेल में उसके बारे में बताता था, एक उसके एंगुलर मोमेंटम के बारे में बताता था, एक जो शेप्स थी वेरियस सब शेल की जो सेम शेल में सब प्रेजेंट है उनके बारे में बताता था, और एक उनकी एनर्जी कैसी होगी सब शेल की उसके बारे में भी बताता था। तो ये जो वैल्यूज़ थी एल की वो जीरो से लेकर एन माइनस वन तक वेरी करती थी, यानी कि अगर फर्स्ट शेल की बात करें तो एन वन है, एल उससे हमेशा एक कम चलता है तो एल जीरो हो जाता था। सेकंड शेल की बात करें तो एन टू है तो एल की दो वैल्यू जीरो और वन होती थी। थर्ड शेल में एन थ्री तो एल की दो तीन value zero one two. Fourth shell की बात करें एन फोर, एल की वैल्यू जीरो वन टू थ्री ये होती थी।
इसके ऊपर एक टेबल बनाया हमने वैल्यू ऑफ़ एल और डेजिग्नेशन ऑफ़ सब शेल। अगर एल की वैल्यू ज़ीरो तो सब शेल एस, वन के लिए पी, टू के लिए डी, थ्री के लिए एफ, फोर के लिए जी और फाइव के लिए एच। ये जो नोटेशन एस पी डी और एफ थी वो रिप्रेजेंट करती थी इनिशियल लेटर को किसी वर्ड शार्प की, प्रिंसिपल, डिफ्यूज या फंडामेंटल की। और इसी के साथ एल इक्वल टू फोर जो जी सब शेल को डिनोट करता था, L equal to four five जो वो एच सब शेल को डिनोट करता था। इस तरह से चलता जाता प्रोसेस पर डिपेंड करता था कि एन कितना होगा। अगर प्रिंसिपल शेल फ़र्स्ट शेल की बात करें तो एल हमेशा ज़ीरो तो एस होगा, ठीक। सेकंड शेल एल की दो वैल्यू ज़ीरो और वन, यानी कि एस और पी दो ऑर्बिटल आ गए। Third shell L zero one two S P and D आ गया। फोर्थ शेल तो L zero one two three यानी कि एस पी डी और एफ आ गया। फिर आया हमारा मैग्नेटिक Quantum Number, जिसको हम स्मॉल एम से डिनोट करते थे। ये Quantum Number किसके लिए यूज़ किया जाता था? ताकि हम एक्सप्लेन करें, कर सकें कि जब सोर्स जो प्रोड्यूस कर रहा है लाइन स्पेक्ट्रम, उसको मैग्नेटिक फील्ड में हमने रखा तो उसमें जो, जो लाइंस थी स्पेक्ट्रल लाइन स्प्लिट होगी काफ़ी सारी नंबर ऑफ लाइंस में, जिसको जीमन इफेक्ट भी बोलते हैं। तो under the influence of external magnetic field electrons of a subshell can orient themselves in a certain preferred region. अगर मैग्नेटिक फील्ड किसी के ऊपर अप्लाई करेंगे तो उसकी इन्फ्लुएंस में जो इलेक्ट्रॉन है वो किस तरह से अपने आप को एक जो न्यूक्लियस के आसपास का स्पेस है जिसको ऑर्बिट बोलते हैं उसमें वो अपने आप को ओरिएंट कर लेगा, ठीक है। यानी कि the magnetic Quantum Number determines the number of preferred orientation of electron present in a subshell, since each orientation corresponds to an orbital. तो thus magnetic Quantum Number determines the number of orbitals present, जितने भी ऑर्बिटल प्रेजेंट हैं किसी सबशेल में वो इसी के ऊपर dependent. Values of m ranges from minus L to plus L including zero, क्योंकि हमने पीछे पढ़ा कि जो एल की वैल्यू है वो हमेशा एन से एक कम चलती है, और जब हम एम की वैल्यू की बात करें तो यहाँ हम प्लस और माइनस दोनों तरह के केस लेते हैं और जीरो को भी इंक्लूड करते हैं। यहाँ देखो हमारे पास तीन कॉलम है, एक सब शेल का, एक ऑर्बिटल्स का और एक नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स का। एस सब शेल की बात करें तो उसमें आपको पता है एल जीरो होता है तो एम भी जीरो होगा, यानी कि नंबर ऑफ ऑर्बिटल उसमें एक होगा। पी सब शेल की बात करें तो एल वन होता है, तो एम यहाँ माइनस वन, जीरो और प्लस वन, यानी कि तीन ऑर्बिटल्स हो गए। डी सब शेल की बात करें तो एल टू, तो minus two, minus one, zero, plus one, plus two, यानी कि पाँच टोटल ऑर्बिटल हो गए। एफ सब शेल की बात करें तो एल थ्री होता है, minus three, minus two, minus one, zero, plus one, plus two, plus three, यानी कि टोटल सेवन ऑर्बिटल्स हो गए। अब यहाँ हम एक पी ऑर्बिटल की बात कर रहे हैं। पी ऑर्बिटल में P X, P Y, P Z तीन तरह की शेप में एग्जिस्ट करता है ये। पी एक्स के लिए जो एम की वैल्यू होती है वो जीरो, पी वाई के लिए प्लस वन, पी जेड के लिए माइनस वन।
These orbitals of the same subshell having equal energy are called degenerate orbitals. क्योंकि इन सभी ऑर्बिटल्स जो पी के हैं इनकी एनर्जी सेम होती है, एक जैसी होती है, इसको हम इसको हम डीजनरेट ऑर्बिटल भी बोलते हैं। The three p orbitals of a particular principal shell have the same energy in the absence of magnetic field. Magnetic field के एब्सेंस में भी इनकी एनर्जी सेम रहती है, यानी कि सिमिलरली जो डी ऑर्बिटल है उसमें पाँच और डी सब शेल में पाँच ऑर्बिटल होते हैं तो उनकी भी एनर्जी सेम रहती है। अगर हम एक स्पेसिफिक केस हाइड्रोजन एटम का ले लेकर चलें तो जो ऑर्डर ऑफ एनर्जी होगा क्या होगा, वन एस की लेसर होती है टू एस और, और टू पी की तो खैर बराबर ही चलती है, और उस उनकी लेसर होती है three S three P three D से, और उनकी लेसर होती है four S four P four D और फोर एफ से। इसी तरह से प्रोसेस चलती जाती है। For multi electron atoms the energy of the orbital decreases with increase in effective nuclear charge. यानी कि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या होता है कि एक ही शेल में काफ़ी ज़्यादा इलेक्ट्रॉन बढ़ जाएंगे तो एनर्जी जो ऑर्बिटल की वो डिक्रीज कर जाती है। तो जो टोटल पॉसिबल वैल्यूज़ होती है एम की, उसको हम गिवन सब शेल की वो कैसे लिखी जाती है, टू एल प्लस वन से। उसके बाद हमारा फोर्थ Quantum Number आता है spin quantum number. Spin quantum number क्या बताता है, the electron in an atom, जो इलेक्ट्रॉन है किसी एटम में वो सिर्फ मूव ही नहीं करता है न्यूक्लियस के आसपास, बट वो अपनी ही एक्सिस पर स्पिन भी करता रहता है। यानी कि जो इलेक्ट्रॉन होता है किसी ऑर्बिटल में वो स्पिन करता है आइदर इन, चाहे वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में स्पिन करे या एंटी क्लॉकवाइज में। तो जो एस है can have only two values, plus half और माइनस हाफ। तो ये जो Quantum Number है हेल्प करता है एक्सप्लेन करने में मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज ऑफ सब्सटेंस की। उसके बाद हमारे पास आता है शेप्स ऑफ एटॉमिक ऑर्बिटल, जिसमें शेप हम एस पी और डी की डिस्कस करेंगे, एफ की हम यहाँ नहीं कर रहे डिस्कस क्योंकि उनको बनाना भी पॉसिबल नहीं होता है, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड शेप्स होती हैं। एस ऑर्बिटल की मेनली जो है वो नॉन डायरेक्शनल होता है और स्फेरिकली सिमेट्रिकल, स्फेयर की तरह होता है। तो यानी कि जो प्रोबेबिलिटी होती है finding the electron at a given distance is equal in all direction, क्योंकि स्फेयर है तो हर डायरेक्शन में सेम होगी। वन एस ऑर्बिटल और टू एस ऑर्बिटल की सेम शेप होती है क्योंकि साइज उनका अगर देखा जाए तो टू एस का जब बड़ा होता है। ये आ गया हमारा वन एस, ये जो एस ऑर्बिटल है स्फेरिकल होता है, तो देख सकते हो आप इसकी ओरिएंटेशन। जो शेप ऑफ पी ऑर्बिटल है, पी ऑर्बिटल तीन तरह की फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, पी एक्स, पी वाई और पी जेड, जो कि यहाँ क्योंकि वन पी तो एग्जिस्ट करता नहीं, two P X, two P Y और टू पी जेड, और डम्बल की तरह इसकी शेप होती है, ये देख सकते हो आप। शेप ऑफ डी ऑर्बिटल की बात करें तो डी ऑर्बिटल पांच तरह की फॉर्म एग्जिस्ट करता है, D X Y, D Y Z हो गया, डी एक्स जेड हो गया, D X square minus Y square हो गया और डी जेड स्क्वायर। तो ये सारा जो था ये शेप्स और Quantum Number जो मेन कंसेप्ट है इस चैप्टर के, जिसके बारे में हमने आज डिस्कस किया। अब हमारा जो अगला लेक्चर होगा उसमें हम ये डिस्कस करेंगे कि किन किन प्रिंसिपल के ऊपर जो है इन जो ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं और उनकी कॉन्फ़िगरेशन कैसे लिखी जाती है और ये Quantum Number है वो उनको कैसे कैलकुलेट किया जाता है। ठीक है, तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।